हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक है कि जैसे कि तारा आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, तो वह वास्तविक ऊंचाई से थोड़ी से अधिक ऊंचाई पर दिखाई देती है। इसका कारण क्या है? क्वेश्चन क्या है, किस कारण से तारे वास्तविक ऊंचाई से अधिक ऊंचाई पर दिखाई देते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हमको समझना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, पहले आपको समझना है माध्यम। जैसे मैं दोस्तों पहले आपको यहां पर एक पृथ्वी का चित्र बनाता हूं, ये पृथ्वी है, ठीक है। यहां से हम तारा देखते हैं दोस्तों। जैसे वास्तव में यदि तारा हमारे पास यहां है, ठीक है, तो हमको तारा थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है। इसका कारण क्या है? तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा, ठीक है, कि पृथ्वी के ऊपर दोस्तों विभिन्न माध्यम होते हैं, है ना। जैसे जैसे ऊपर जाते हैं दोस्तों तो घनत्व तो क्या होता है, घटता जाता है। पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल है, है ना, लगभग 300 किलोमीटर तक वायुमंडल मुख्य रूप से पाया जाता है। इसके बाद दोस्तों घनत्व तो क्या होता है, घटता जाता है। अब दोस्तों आपको पता होगा कि जैसे ऊपर चलते जाते हैं तो विरल माध्यम होता जाता है, है ना। तो जैसे प्रकाश किरण यहां से चली, यहां से प्रकाश किरण चली, ठीक है ना, तो दोस्तों अभिलंब हुआ, अभिलंब से थोड़ा सा हल्का क्या हो गई, पास झुकी, और फिर आगे दोस्तों आगे आएगा, फिर अभिलंब से पास झुकेगी झुकेगी, इसके बाद दोस्तों ये झुकती जाएगी, है ना, और अभिलंब से पास झुकती जाएगी और अंत में ये पृथ्वी तक पहुंचती है। तो इसको यदि हम पीछे सीधे बढ़ाएं दोस्तों तो ये पीछे हमको एक प्रतिबिंब यहां पर बनता है, है ना। तो ये विभिन्न माध्यमों से गुजरता हुआ अभिलंब के पास झुकता है। क्योंकि आप लोगों को अपवर्तन पता होगा कि जब प्रकाश किरणें एक माध्यम से चलती है और दूसरे माध्यम में विचलित हो जाती है, मतलब दूसरे माध्यम में चली जाती है दोस्तों, तो वो कहलाता है प्रकाश का अपवर्तन। क्या कहलाता है दोस्तों? अपवर्तन। जब प्रकाश किरणें एक माध्यम से चलती है और दूसरे माध्यम में दोस्तों क्या हो जाती है, विचलित हो जाती है, मतलब दूसरे माध्यम में चली जाती है, तो वहां पर दोस्तों होता है प्रकाश का अपवर्तन। तो यहां पर हुआ प्रकाश का अपवर्तन। अब दोस्तों जब विरल माध्यम से यदि सघन माध्यम से सघन माध्यम में जा रही है, किसमें, विरल माध्यम से किसमें जा रही है, सघन माध्यम में, तो अभिलंब के पास झुकती है। ये भी चीजें आपको पता होना चाहिए। अब दोस्तों यदि सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है तो अभिलंब से दूर हटती है। क्लियर है? तो ये दोस्तों जो मेन कारण होता है, ये तारे से प्रकाश किरणें चलती है तो विरल से सघन में जाती है, क्योंकि पृथ्वी के नजदीक जितना जाएंगे उतना ही उसका वायुमंडल सघन होता जाता है, जिससे दोस्तों प्रकाश किरणें अभिलंब के पास झुकती जाती है। क्लियर है? मतलब दोस्तों पृथ्वी के सतह से ऊपर जाने से वायु विरल होता जाता है, घनत्व तो कम होता जाता है, घनत्व तो कम होने के दोस्तों अपवर्तनांक भी कम होने लगता है, है ना, जिसके कारण दोस्तों प्रकाश किरणें हमें, ठीक है, सीधी ना आकर हमें थोड़ा सा ऊपर उठी हुई प्रतीत होती है और प्रकाश किरण से ही दोस्तों हमको तारा नजर आता है, तो तारा भी हमें ऊंचाई पर दिखता है। तो चलिए देखते हैं इसका पूरा कहानी सारांश क्या दोस्तों।
पृथ्वी की सतह से, समझिएगा पूरा इसका आंसर है, आप स्क्रीनशॉट ले लें और लिख लें, है ना। पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर वायु का घनत्व क्रमशः कम होने लगता है, जिससे अपवर्तनांक भी कम होने लगता है। क्लियर। पृथ्वी की सतह से लगभग 300 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक वायुमंडल है। सुदूर तारे या सुदूर से आने वाली प्रकाश किरणें वायुमंडल में क्रमशः विरल परत से सघन परत में प्रवेश करती है या करती जाती है। फलस्वरूप दोस्तों अविलंब की ओर झुकती चली जाती हैं। अंत में जब वो किरणें प्रेक्षक की आंख में प्रवेश करती हैं तो तारे या सूर्य वास्तविक स्थिति से कुछ ऊपर उठे हुए दिखाई देते हैं। इसका कारण दोस्तों मैंने आपको समझा चुका है कि जैसे आप देख रहे हैं कि जब प्रकाश किरणें दोस्तों क्या होती है कि विरल माध्यम से सघन माध्यम में चलती है तो दोस्तों अविलंब से झुकती जाती है। और इसको यदि दोस्तों वास्तव में पीछे बढ़ाएं तो हल्का यहां न दिखकर दोस्तों ऊंचाई पर दिखाई देता है। यही कारण होता है दोस्तों जब आप कभी देखते होंगे सूर्य अस्त के समय सूर्य लालिमा दिखाई देती है, वास्तव में सूर्य अस्त हो जाता है लेकिन थोड़ा सा सूर्य हमें उठा हुआ नजर आता है और सूर्य दिखाई देता है लेकिन प्रकाश किरणें हमारे यहाँ तक नहीं पहुंच पाती। इसका कारण यही होता है दोस्तों जब शाम का समय होता है तो कभी आप देखेंगे सूर्य पूरा का पूरा दिखाई देता है कि सूर्य गोला आकार का है लेकिन हमारे यहाँ अंधेरा हो जाता है, हल्का लालिमा युक्त दिखाई देता है। इसका कारण यही होता है दोस्तों कि हमारे पास जो प्रकाश किरणें आ रही है वो वास्तव में क्या है, घूम कर आ रही है, है ना, और सूर्य हमें यहां नजर आ रहा है लेकिन सूर्य हमारा वास्तव में छिप चुका होता है। इस कारण से हो जाता है अंधेला, हल्का अंधेला हो जाता है शाम के वक्त देखेंगे, लेकिन लालिमा युक्त सूर्य हमें दिखाई देगी। तो सूर्य का दिखाई देना यही कारण होता है दोस्तों, सूर्य हमें यहां ना दिखाई देकर यहां दिखाई देता है, इसलिए सूर्य वास्तव में तो दिखाई देता है, सूर्य वास्तव में तो दिखाई देता है किंतु दोस्तों वास्तव में सूर्य वो वास्तविक स्थिति पे नहीं रहता, वो वास्तविक स्थिति से थोड़ा सा ऊपर उठा, उठा हुआ होता है, जिसके कारण से हमें सूर्य तो दिखाई देता है किंतु उसकी पूरी प्रकाश किरणें हमारे यहाँ तक नहीं पहुंच पाती। यही कारण होता है दोस्तों, ठीक है। तो इससे आप लोगों को क्या जानकारी मिला दोस्तों कि सूर्य वास्तव में अपनी स्थिति में हमें दिखाई नहीं देता, वो स्थिति से थोड़ा सा दूर और हटकर दिखाई देता है। इसका कारण होता है दोस्तों वायुमंडल की परतें या विभिन्न परतों से प्रकाश किरणें गुजरती है। तो जब विरल से सघन में जाती है तो अविलंब के पास झुकती है और ये क्रम चलता रहता है, अंत में पृथ्वी में आता है दोस्तों। तो उसे यदि वास्तविक स्थिति में खींचा जाए तो दोस्तों उसकी स्थिति क्या बदल जाती है। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन का आंसर दोस्तों आप लोग इसे स्क्रीनशॉट ले लें और स्क्रीनशॉट लेकर इसको आप लिख लें ताकि दोस्तों आपका नोट्स बनता रहे। तो फिर दोस्तों चलते हैं क्लास ट्वेल्थ के लिए काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों, और अन्य क्लास के भी बच्चे इसे समझ सकते हैं, जान सकते हैं, बेसिक जानकारी है। इसलिए दोस्तों मैंने इसका जो थंबनेल बनाया है तो उसमें दोस्तों कोई पर्टिकुलर किसी क्लास का थंबनेल नहीं बनाया ताकि आप लोग किसी भी क्लास में, आप ग्रेजुएशन में बीएससी कर रहे हैं, यदि फिजिक्स में टॉपिक्स है तो समझना जरूरी है और जान भी लें और लिख लें दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जानना ज़रूरी होता है, ठीक है? तो फिर दोस्तों चलते हैं। इसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपको विभिन्न प्रकार की जानकारी प्राप्त होता रहे। फिर दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में दोस्तों नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।